अधरनिया अध्यक्ष जी बहुत बहुत धन्यवाद ये नए डुजन मिलने के बाद दूसरी बार मौका मिलगा जिरो आर में इंटर स्टेट वाटर डिस्प्यूट का जो ट्रिबुनल बिल जो अभी आया अध्यक्ष जी 2019 इसके बार में मैं कहना चाती हूँ कि 1966 में पंजाब जो कंबाइन पंजाब था तो उससे हर्याना अलग हुआ था उसमें में ये समझोता हुआ था कि रावी सतलुज वहाँ पर जो नदी है उसका पानी जो है वो हर्याना को दिया जाएगा उसके तहत अध्यक्ष जी ये 214 किलो मिटर का ये डिसाइड हुआ था कि 92 किलो मिटर जो हर्याना बनाएगा नहर क्योंकि वो SYL के नाम से फेमस है सतलुज यमना लिंक कि वहाँ पर वो लिंक जो है नहर बनाई उनके साथ समझोता हुआ उसके बाद सुप्रीम कोट में चले गए पंजाब भी हर्याना भी वहाँ से फिर वापिस समझोता हुआ 1984 में जो लोंगोबाल समझोता कहा जाता है फिर यहाँ पर ये डिसाइड किया गया सुप्रीम कोट में फिर दुबारा गए आप यह देखी आज की तारीक में सुप्रीम कोट में हमारे फेवर में आ चुका है डिसीजन लेकिन फिर भी सुप्रीम कोट को भी पंजाब नहीं मान रहा है तो मेरी जल संसाधन जो मंत्राले जल चक्ति मंत्राले उनसे मेरी विंती है कि यह S.Y.L. जो है वो बड़ा जबर्दस मुद्द है हमारे हर्याना के लिए अगर जल चक्ति मंत्राले जो हमारा वो इंटर्वीन करके और उनको बोले कि सुप्रीम कोट का डिसीजन तो कम से कम माने आपस में हम प्यार प्रेम से पड़ोसी हैं अगर इस तरह से अगर हम करेंगे आप देखिए 1966 लेकर आज तक जो है वो हमें सुप्रीम कोट का डिसीजन तो कम से कि पंजाब को मानना चाहिए तो मैं यह कुझे कि परवत नदिया पवन के जोके कोई सरहद ना इन्हें रोके बहुत बहुत धन्यवादा दक्षे